नमस्का सातियों तो आज हम लोग बात करेंगे नारायन राने के बारे में और मुझे लगता है कि आप सभी लोग जानते हैं कि जब महराश्ट की राजनीती की बात होती है तो एक तरह से पिस्तित नेता माने जाते हैं कौन नारायन राने और कापी इनकी महराश्ट की राजनीती में चल्चा भी होती रहती है आपकी स्क्रीन के सामने आपको नारायन राने दिखाई भी दे रहे होंगे और अभी बर्तमान में आप सभी जानते हैं कि भारती जंता पार्टी से जुड़े हुए हैं और बर्तमान में इसके लिए बोल रहा हूं क्योंकि आप सभी जानते हैं कि कब कौन सा नेता किस पार्टी में सामिल हो जाए एक कहना हमारे देश की राजनीती में बड़ा मुस्किल है आप देखते हैं कि सुभए कोई किसी और पार्टी में रहता है दोपर में किसी और पार्टी में रहता है साम तक किसी और पार्टी में चला जाता है तो अगर हम लोग नारायन राने के बारे में बात करें तो महराश्ट की कद्दावर नेतर नारायन राने का जनम 10 अपरेल 1952 को रतनागिरी में एक सावान परिवार में हुआ था एक बार आप लोग महराश्ट को देख लीजे आपकी स्क्रीन के सामने आपको भारत का मैब दिखाई दे रहा होगा और महराश्ट की राधधानी देखें तो आप लोगों को मुंबई देखने को मिलेगा एक मई 1960 को इसे क्या बनाया गया था? राज बनाया गया था एक मई को आप सभी जानते हैं कि महराश्ट डे भी मनाया जाता है इसकी राधधानी मुंबई है इसकी बिंटर राधधानी कैपिटल नांगपूर है यहाँ आप देखेंगी तो बिधान साभा में 288 सीटें देखने को मिलेगी बिधान पशुषद भी है जिसमें 78 सीटें है राज सभा में 19 सीटें है लोग सभा में आपकी 48 सीटें है कितनी 48 सीटें है तो यह भी एक सामन जानकारी के लिए याद रखा करिएगा और राजनीती में आपकी दिल्चस्पी है तब भी आप लोगों को यह पॉइंट अच्छे रहते हैं सीटों के बारे में और वैसी भी अगर आप लोग किसी एकजाम की तयायरी कर रहे हैं तब यह आप देखते हैं कि इस तरह के कुश्टन्स पूँच लेता है आपकी परिक्चाओं में नारायन राने के पिता का नाम सीताराम राने और तातू सीताराम राने और माता का नाम लच्छमी भाई तातू राने इनकी माता का नाम नारायन राने की पत्नी का नाम नीलम राने और नारायन राने के दो पुत्थें नारायन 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 की बेटों का नाम नीलेस राने और आप देखेंगे नीतेस राने है तो ये भी याद रखिएगा और नारायन नारायन ने अपनी स्कूली सिक्षा मुंबई से के एक स जानकारी है ना तो मुझे मिल पाई है और मैंना ही बता सकता हूँ मैंने जो आंगडे देखे हुए उसमें 11 तक इने 11 कक्षा तक पड़ा लिखा बताये गया है और वैसे भी हमारे देश की राजनिती में पड़ा लिखा होना जरूर ही नहीं है आप सभी जानती है कि अगर आ आपको देखने को मिल जाएंगे इसके राजनितिक केरियर की अगर हम लोग बात करें राजनितिक सफर की तो मीडिया रिपोर्ट की अनुसार नारायन राने ने अपने केरियर की शुरुआत दौर में अपनी अजीबका के लिए चिकन सौफ चलाया करते थे नारायन राने अपने राजनितिक करियर की सुरुआत साल उनिस और सच में scicle 17 साल की उमर में सिव सैना से की थी और आप सभी जानते हैं कि सिव सैना बालासाः ठाकरें की पाईटी हुआ करती थी अब आप सभी जानते हैं उनके उत्तरा अदीकारी की रोम में उधा उठाकरें आ चुके ह अपने केरियर की सुरुवाती दोर में उनूने इहुवाओं को सिप्सेना से जोड़ने का काम किया और इससे सिप्सेना की अंदर नारायन राने जलदी लोक twere हो गए और सिपसेना प्रमुक बाला साफ ठागरे भी नारायन राने की कारिसेली से खासे फिरभावित हुए उन्होंने नारायन राने को चेंबूर में सिपसेना का साखा का प्रमुक बना दिया था फिर आप देखेंगे इसके बाद नारायन राने का कद सिपसेना में तेजी से बड़ा 1985 से 1990 तक राने सिपसेना की कॉर्पोरेटर रहे साल 1990 में सिपसेना ने विधान सभा चुनाओ में नारायन राने को टिकेट दिया और नारायन राने ने चुनाओ जीतकर उसे सही सावित किया और आप सभी जानते हैं कि जब आप लोगों कोई विधानसवा का चुनाओ लड़ना होता है तो आपकी उमर कम से कम 25 साल होनी चाहिए और विधायक का चुनाओ डारेक्ट जनता की द्वारा होता है आपकी उमर भी 18 साल हो चुगी है तो आप लोग भी बोट डालने जाते होंगे साल 1996 में महाराश्ट में भाजापा उसिपसेना की गरवंदन सरकार में नारायन राने राजस मंत्री बनते हैं साल 1999 में जब मनुहर जोसी महाराश्ट की मुकमंत्री बने पद से हटे तो बाला साफ ठाकरे ने अपने भरोसे मंत्र नारायन राने को महाराश्ट की मुकमंत्री बना दिया था तो ये महाराश्ट की मुकमंत्री भी रहे हैं नारायन राने ने करीब 9 महिने तक महाराश्ट की मुकमंत्री पत्का समाला हाला कि इस दोरा नारायन राने और बाला साफ ठाकरे की बेटे उधाव ठाकरे की बीच खीचातान होने लगी खीचतान अंगले बिधान सवा चुनाव में जब भाजापा और उस सेपसना के गटवंदन को हार मिली तो नारायन राने बिपक्च के नेता बन गए और इस बीच नारायन राने और उधाव ठाकरे जो बाला साफ ठाकरे की बेटे की बीच खीचतान बढ़ने लगी और इसी बीच जब बाला साफ ठाकरे ने उधाव ठाकरे को सेपसना का कारिकारी अध्यक्च बनाये तो नारायन राने नाराज हो गए और नारायन राने ने उ पाइटी हो राजनितिक उत्तरादीकारी की बात कर लीजे या किसी और तरह की विरासत की बात कर लीजे पिता के बाद हम इसा पुत्र ही उसका विरासत का उत्तरादीकारी होता है इसे के महराश्ट में आप देख लीजे बाला साब के बाद उधा उठाकरे बने आप देखे क का बेटा नालायक हो लायक हो इससे कोई मतलब नहीं रहता है सेपसेना से निकाले जाने के बाद नारायन राने कॉंग्रेस पाइटी में सामिल हो जाते हैं और कॉंग्रेस से नारायन राने को महराज सरकार में revenue मंत्री बनाया गया साल 2008 में मुंबई में हुए आतंगी हमले के बाद जब विलास राओ देशमोग ने मुखमंधी पत से इस्तिपा दिया तो कॉंग्रेस ने असोग चौहान को मुखमंत्री बना दिया इससे नारायन राने नाराज हो गया उन्होंने बयान वाजी शुरू कर दी और ऐसे में कॉंग्रेस नारायन राने को 6 साल की निलंब सौपा गया साल 2017 में आप देखेंगे नारायन राने ने कॉंग्रेस पाइटी से इस्थाप्या दे दिया और खुद की पाइटी बनाई जिसका नाम महराश्ट स्वावीमान पक्च रखा गया था साल 2018 में नारायन राने ने अपनी पाइटी का समर्तन भाजापा को देने का दिला कर दिया और भाजापा में आने की बाद पिधानमंती नारायन राने को मनी सरकार में सामिल किया और साल 2021 में नारायन राने को MSME मंतरा ले दिया यानि कि इन्हें मंतरी बनाये गया नारायन राने से जुड़े हुए कुछ बिबाद भी हैं इन्हें भी देख लीजे न नारायन राने अक्सर अपने बयानों को लेकर सुर्कियों में रहते हैं। साल 2021 में नारायन राने ने महराश्ट की मुखमंत्री उधाव ठाकरे की आलोचना करती हुँ उन्हें थपड तक मारने की बात कर डाली थी। और राने की इस बयान के बाद उन पर एफाईयर दर्च क कर दी गई थी। और इसके बाद अलाबा सिपसेना की कारकरताओं ने कई सहरों में नारायन राने की खिलाप पिदर्सन भी किया था। नारायन राने ने अपने बयान में कहा था कि ये सरमनाक है कि मुखमंत्री कोई नहीं पता कि हमें आजाद हुए कितने साल हो गए है। भी है किसी निता के बारे में जानने की किसी एक्टर के बारे में या कोई भी चर्चित बैक्ती के बारे में तो उसका नाम बताईएगा आप लोग उस पर हम लोग बात करते रहेंगे। और एक बात और बता दीजे कि अभी तक हम लोग बरतमान तक उसकी करम कुंडिली जो आप लोग देश दुनिया से जुड़ी खबरों के बारे में जानकारी प्राप्त करते रहीएगा वैसे आप लोग जुड़े रहते हैं तो आपको मालू भी चलता रहता है ठीक है चलिए आप लोग एंज्वाय करिएगा प्रहाल